जब जब मनुष्टे के सामने कोई विकट सिती आती है तो मनुष्टे इश्वर से रात्षना करता है इश्वर के समख रात्षना करता है कि वो इस सिती से उभरे किन्तु इस प्रात्षना का बास्तविक रूप क्या है? क्या ये हमने कभी विचार किया है? प्रार्थना का अर्थ है अपनी सारी आशंकाएं सारी चिंताएं सारे संकल्प विकल्प अपनी सारी योजनाएं इश्वर के तड़नों पर रख दे और पास अपने कर्म का फल क्या होगा इसकी चिंता ना करके धर्म के अनुजूद कर्म करना इश्वर की योजना को अपनी नियती मालने यही प्रार्षna है न किन्तु इश्वर की योजना को समझ पाना क्या संभव है वो योजना तो हमारे कारेों के परिणाम के रूप में प्रकट होती है सदा है किन्तु यदि कोई करमों का ही त्याग कर दे या वो प्रार्थना है वास्तव में कर्म ही जीवन है और फल के प्रती मोह ना रखना ही सची प्रार्थना जो प्रार्थना कर्म में बाधा बन जाए मनुष्य को कारे ही ना करने दे वो प्रार्थना है या पराजय त्वैम विचार की जाए झाल झाल